जी जी और जब मैंने एक वीडियो अपनी पहली बनाई तो उस वीडियो को बनाने में हीमंगे दस दिन लगे अब आप सोचिए कि एक वीडियो को ने में और एक वीडियो को IDIT करने में कितना मेहनत लगता है यह हम यह और आपके जैसे जो यूटीबर देख रहे हैं वही समझ सकते हैं और उसमें अगर आपकी वीडियो वारल भी हो जाए और आपका चैनल मॉटाइज ना हो तो कितना ज्यादा दुख होता है ये एक यूटीबर समझ सकता है दोस्तों यूटीब पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो क कि स्टोरी से रिलेटर वीडियो बनाना चाहते हैं मोटीवेशन से रिलेटर वीडियो बनाना चाहते हैं अपना फेस तो नहीं दिखाना चाहते हैं लेकिन ये चाहते हैं कि यूटीब से पैसा कमाया ऐसे ही हमारे एक सस्ट्राइबर है हरीस कुमार जी जिनका एक चैनल इन तरह की कमी नहीं है जैसा music होना चाहिए जैसा यहां पर बोलने का तरीका होना चाहिए जैसी editing होनी चाहिए सब कुछ इनके वीडियो में जो है perfect है अब ऐसी वीडियो बहुत लोग बना तो देते हैं लेकिन कुछ गलतियों के कारण channel monetize नहीं हो पाता है जैसे कि इन्होंने व content problem से बहुत लोग परिसान है और यह बहुत ही खतरनाक policy है YouTube की इससे बहुत सारे लोगों की मेहनत एक जटके में बरबाद हो जाती है अब अरिश्कुमार जी एक चीज मुझे बताईए कि एक वीडियो को बनाने में इस तरह की वीडियो को बनाने में आपको कितना सीखना पड़ा और कितना इसमें effort लगे short line में आप जो है जड़ा audience को बताईए एक वीडियो को बनाने में मुझे पहले starting में कम से कम दो मेने तो मुझे इसको सीखने में लग जी जी और जब मैंने एक वीडियो अपनी पहली बनाई तो उस वीडियो को बनाने में ही मुझे 10 दिन अब आप सोचिए कि एक वीडियो को बनाने में और एक वीडियो को इडिट करने में कितना महनत लगता है यह हम यह और आपके जैसे जो यूटीबर देख रहे हैं वही समझ सकते हैं इसके अलावा कोई भी नहीं समझ सकता है अब सोचिए कि इतनी महनत से पहले तो आप editing सी उसके बाद आप सीखते हैं कि कैसे वीडियो में क्या effect डालना है कौन सा template लगाना है क्योंकि मेरा मानना यह है कि face वाली वीडियो बनाने से ज्यादा महनत है without face वाली वीडियो बनाने में अब दोस्तों मैं आपको मेन कारण बताने वाला हूँ कि क्या ऐसी गलती होती है जिससे कि आपका चैनल आगे चलके मोनेटाइज नहीं होगा क्योंकि आप मालीजी अपने वीडियो में महनत कर रहे हैं आप अपने content को बनाने महनत कर रहे हैं और आपको एक वीडियो बनाने में कम से कम दो से चार घंटे पांच घंटे लग रहे हैं किसी को एक से दो दिन भी वीडियो बनाने में लग रहे हैं और ऐसे बनाते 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 आपको मालीजी तीन महीने छे महीने से आपने यूटीब पर महनत किया और लास्ट में जब आपके वीडियोज पर व्यूज भी चले गए जब आपके सब्स्राइबर भी हो गए और आपने जब मॉटाइशन के लिए अपलाई किया और उधर से अगर आ गया कि आपका चैनल मॉटाइज नहीं किया जा सकता है आपके चैनल को रिजेक्ट किया जात कि जितने भी लोग YouTube पर वीडियोज बनाते हैं जादा तरलोग काई यूज करते हैं या फिर अब किसी भी अप्लिकेशन का यूज करते हैं डिरेटिंग के लिए चाहे वो काई मास्ट और हो चाहे हूँ वह विडियो कठों फिल्म हो रहाँ कोई भी रिरेटिंग सॉफट है तो आप ज़्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं और क्या गलतिया होती है वो आपको यहाँ पर दिखाने वाला है जैसे इन्होंने अपना काइन मास्टर नहीं है तो आप हमसे ले सकते हैं हमारा कॉंटेक्ट नमर भी डिस्रिप्शन में है अब आपको काइन मास्टर देंगे जो लाइफ टाइम फ्री रहेगा उसमें कोई भी लोगो या कुछ नहीं आएगा चलिए यह तो कॉमन बात है अब यहाँ पर देखिए यह सारे प्रोजेक्ट जो है इन्होंने सेव करके रखे हुए है यह जो भी इडिटिंग करते हैं से क्रिसा इसे रिलेटर इडिटिंग करते हैं तो यह जो है इनका प्रोजेक्ट आल्रेडी सेवड है मतलब कि इन्होंने जो वीडियो बनाई है उसका प्रोजेक्ट एक तरीके से से करका और यह हर विडियो एडिटिंग आप में यह option होता ही होता है अब मालीजा आप faceless वीडियो बनाते हैं आप कोई टेक्स डाल रहे हैं स्टोरी की वीडियो बना रहे हैं या फिर कोई फोटो लगा रहे हैं तो आप लोग गलती क्या करते हैं कि पुराने ही प्रोजेक्ट को उठाते हैं और उसी में आप टेक्स्ट आइड कर देते हैं उसी में फोटो आइड कर देते हैं और फिर से उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं I am right यही problem हरी स्कुभार जी के साथ होई, यही दिक्कत इनके साथ होई, इन्होंने क्या किया कि अपने जो इन्होंने प्रोजेक्ट सेव करकर रखा है पहले से, उसी प्रोजेक्ट को इइट करके बार-बार उसी से वीडियो एक्सपोर्ट हुआ और उसी से जो है यह वीडिय वो वीडियो देखने नहीं जाता है लेकिन वो सिर्फ आपके एक्सपोर्ट आइडी से पकड़ लेगा कि आपकी वीडियो सेम हैं अब देखिए यहाँ पर करना क्या चाहिए यह तो हो गई गलतिया जो आप एक प्रोजेक्ट को सेव करकर रखते हैं और उसी से बार बार वी तरीके से वीडियो बना अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो यहीं मैसेज आप सब को देना था दोस्तों और हरीश कुमार जी ने अभी एक नया चैनल बनाया है अपना उस पे भी आप सब से सपोर्ट चाहिए उस उस चैनल पर आप सब सब सपोर्ट करिए इनको और आस वी किट्स वीडियो है और इस चैनल पर आप सभी को सपोर्ट करना है अब रेगूलर वीडियो आएंगी और जाज सद आधा इस वीडियो को लाइक करिए और शेर करिए और सरकाव के डिस्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे जाज सद आप सब सपोर्ट दीखाए यह वीडियो दिखने के लिए बहुत बहुत अन्यवाद